हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे A.R. Technical Gyan channel पर। दोस्तों आज का हमारा जो टॉपिक है acb। दोस्तों acb वैसे तो हम जो पैनल में यूज़ करते हैं वो टू टाइप्स के यूज़ करते हैं। एक होता हमारा edo acb और एक होता हमारा mdo acb। But दोस्तों ये जो हमारा acb यूज़ किया गया है ये हमारा एम एफ टाइप है। एम एफ टाइप का मतलब होता है हमारा manually operated fix type acb। दोस्तों हम इसको रैक इन रैक आउट नहीं कर सकते इस acb को, ठीक है दोस्तों। हम mdo और edo acb को हम रैक इन रैक आउट कर सकते हैं with the help of handle. Okay दोस्तों, ठीक है दोस्तों। अब हम mdo और acb में डिफरेंट जान लेते हैं कि उसमें क्या डिफरेंट रहता है। दोस्तों हम mdo को manually operated draw out acb कहते हैं और हम edo को electrically draw out, electrically operated draw out acb कहते हैं। दोस्तों दोनों mdo और edo में जो बेसिक, बेसिक डिफरेंट होता है, मेन डिफरेंट जो होता है वो स्प्रिंग चार्ज का होता है। दोस्तों जब हमारी स्प्रिंग ही चार्ज होगी जब ही हमारा acb on off होगा, ठीक है दोस्तों। लेकिन जो हमारा जो edo में जो स्प्रिंग चार्ज होती है वो हमारी मोटर के थ्रू होती है, मोटर सप्लाई से ऑन होता है और हमारा वो स्प्रिंग को चार्ज कर देता है और हमारा acb ऑन हो जाता है, और mdo में ऐसा नहीं होता। ओके दोस्तों, अब हम इसमें आपको चेक कराएंगे एम एफ में कि क्या क्या कॉन्टैक्ट्स आते हैं। ये हमारे कॉन्टैक्ट्स अभी ओपन दिखा रहा है, ये हमारा रेडी का है। जब हमारा स्प्रिंग चार्ज हो जाएगा तो हमारा यहाँ पर रेडी आ जाएगा, येलो कलर का साइन आ जाएगा। ये ओपन है, ओपन का पुश बटन है और ये हमारा क्लोज का पुश बटन है। ओपन मतलब होता है कि हमारे ब्रेकर के जो कॉन्टैक्ट्स हैं वो हमारे ओपन हैं, और जो क्लोज का मतलब होता है जो हमारा ब्रेकर के कॉन्टैक्ट्स हैं वो कनेक्ट हैं। ये हमारा हैंडल है जो कि हमारा स्प्रिंग को चार्ज करता है, ठीक है दोस्तों। ये हमारे कॉन्टैक्ट्स हैं मोटर के, अंडर वोल्टेज के, शंट क्लोजिंग के हमारे कॉन्टैक्ट हैं, उस पर हमारे वायर कनेक्शन होते हैं, ठीक है दोस्तों। अब हम इसको स्प्रिंग चार्ज कर रहे हैं। देखिए दोस्तों, जैसे ही हमारा स्प्रिंग चार्ज होगा तो हमारा यहाँ पर रेडी पे, रेडी पे कुछ साइन आएगा, जिससे हमें पता चल जाएगा कि हमारा स्प्रिंग चार्ज हो गया है, ठीक है दोस्तों। हमारा स्प्रिंग चार्ज हो रहा है, थोड़ा सा टाइम लगेगा इसमें। हम्म, देखिए दोस्तों हमारा स्प्रिंग चार्ज हो गया, ये रेडी पे ओके का साइन आ गया और हमारा स्प्रिंग येलो कलर से, येलो कलर का साइन आ गया, जिससे हमारा पता चल जाएगा कि हमारा स्प्रिंग चार्ज हो गया है। अभी हमारा ओपन है, अभी हमारा मतलब ब्रेकर ऑन नहीं है। अब हम ब्रेकर को ऑन करके दे-, देखेंगे कि हमारा ब्रेकर ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा। अब हम ब्रेकर को क्लोज करेंगे, ये हमारा ब्रेकर क्लोज होगा। अब हमारा देखिए दोस्तों, हमारा जैसे ब्रेकर क्लोज कर, क्लोज किया हमने तो हमारा क्लोज का साइन आ गया इस पर। अब हम उसको ऑफ करेंगे तो हमारा ओपन, ओपन आ जाएगा। अगर हम इसको पुश करेंगे ओपन पे तो हमारा ओपन कॉन्टैक्ट हो जाएंगे, यानी कि हमारा ACB ऑफ हो जाएगा। ठीक है दोस्तों। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करें।